नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं social science मतलब सामाजिक विज्ञान का मॉडल सेट का सॉल्यूशन करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि बिहार बोर्ड के द्वारा मॉडल सेट जारी कर दिया गया है। यदि अभी तक आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो जाइए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा और वहाँ से आप लोग जाके मॉडल सेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं। और इसमें टोटल जो इस बार objective प्रश्न दे रखा है, 80 objective प्रश्न दे रखा है, बाकी और सब्जेक्टिव प्रश्न भी दे रखा है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग टोटल 80 objective प्रश्न को हल करेंगे, मतलब जितने भी objective दे रखा है सभी को इसी वीडियो में हम लोग हल करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो पे बने रहिए क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिए और हाँ, आप हमें जस्ट बाद में कमेंट करके बताना 80 प्रश्नों में से आप कितने प्रश्नों का आंसर जानते थे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। कुछ बच्चे के मन में ये चल रहा होगा कि सर 80 objective प्रश्न पूछे जाएंगे तो क्या 80 objective प्रश्न का आंसर देना होगा? तो नहीं मेरे भाई, आप लोग को 80 objective प्रश्न जो है विकल्प दिया जा रहा है, ऑप्शनल दिया जा रहा है, अत्यधिक दिया जा रहा है, ताकि इस बार बच्चे जो है पढ़ाई में नहीं कर पाए कोरोना वायरस की वजह से, इसलिए 80 प्रश्न दे रखा है जिसमें आप लोग को टोटल 40 प्रश्नों का ही आंसर करना है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, 80 प्रश्नों का हल देखते हैं आज की इस वीडियो में। यहाँ पे दे रखा है पहला नंबर प्रश्न है यहाँ पे, हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन। देखिए, वियतनाम, लाओस और कंबोडिया हिंद चीन में ही आते हैं, उसी का नाम होता है हिंद चीन। वियतनाम, लाओस, कंबोडिया का ही नाम था हिंद चीन कहा जाता था। तो मतलब हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र नहीं आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन, जिसे इंग्लिश में चाइना बोलते हैं। Which country is not in, not include in, into Indo China, ठीक है, यहाँ पे है which country is not include in Indo China, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। अगले प्रश्न की ओर चलिए। अगला प्रश्न है हमारे पास, वियना कांग्रेस कब हुआ था? वियना कांग्रेस कब हुआ था? When was Vienna Congress held? तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का 1815 ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारे पास है तीसरा नंबर, तीसरा नंबर है, देखा जाए यहाँ पे तीसरा नंबर है, तीसरा नंबर है फ्रेंड्स, भारत में गदर पार्टी की स्थापना किसने की? Who founded Ghadar party in India? तो फ्रेंड्स तीसरा नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, लाला हरदयाल। अगला प्रश्न हमारे पास है दूसरा, चौथा नंबर, चौथा नंबर है यहाँ पे देखा जाए, चौथा नंबर जो है, द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभाव को समाप्त करने के लिए हुआ था? तो चौथे नंबर का राइट आंसर हो जाएगा यूरोपीय संघ का। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं।
पांचवा नंबर, नरोत्तम सिंहानुक किस देश के शासक थे? तो पांचवें नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा काम्बोडिया। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कंपटीशन एग्जाम में भी पूछा जाता है। वाष्प चलित इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स आप लोग को याद रखना है कि जेम्स वाट ने किया था। अगला प्रश्न सातवां number, Tata iron and steel steel company की स्थापना कब हुआ था? टाटा आयरन और टाटा स्टील अभियो मजबूत होता है, आप लोग को पता होगा टाटा स्टील जो है अभियो मजबूत होता है। तो टाटा स्टील, टाटा आयरन जो है इसकी स्थापना कब हुआ? तो सातवां नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा 1907 ईस्वी में। अगले प्रश्न क्या आइए, गोलघर कहाँ है? तो गोलघर कहाँ है? अपना बिहार पटना में। अगले प्रश्न की ओर आइए। अगला प्रश्न हमारे पास नौ नंबर, नौ नंबर है, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो फ्रेंड्स नौ नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा F D Roosevelt, F D Roosevelt. अगले प्रश्न की ओर आइए जो कि है दसवां नंबर, नेपोलियन संहिता किस बार, किस वर्ष लागू की गई है? तो दसवें नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा 1804 ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारे पास है ग्यारह नंबर, फ्रैंकफर्ट की, की संधि कब हुई थी? ये भी कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ग्यारह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए, अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो कार्ल मार्क्स का जो है जन्म बारह नंबर, जल्दी बताइए, आप लोग कमेंट करने की कोशिश क्या कीजिए, ठीक है, मेरे बोलने से पहले। तो जर्मनी में। अगला प्रश्न है हमारे पास तेरह नंबर, और तेरह नंबर कह रहा है उन्नीस सौ इक्यानवे में निम्न में से कौन अस्तित्व में आया था? तो जैसा कि आप लोग को पता है उन्नीस सौ इक्यानवे में कौन अस्तित्व में आया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा नई आर्थिक नीति। अगले प्रश्न की ओर आइए, चौदह नंबर, और चौदह नंबर कह रहा है इन आर्थिक क्रियाओं में कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो फ्रेंड्स चौदह नंबर का आपको बता दूं, देखिए मत्स्य पालन, खनन और वन, ये तीनों जो है प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं, लेकिन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है कौन? बैंक जो है प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न, जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और सलेम किस उद्योग का केंद्र है? तो फ्रेंड्स ये जो है पंद्रह नंबर का प्रश्न है और पंद्रह नंबर का प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयरन और स्टील। आयरन और स्टील कहाँ पे है फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे, जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और सलेम किस उद्योग का केंद्र है? तो आयरन और स्टील का केंद्र है। सोलह नंबर आइए फ्रेंड्स, सोलह नंबर है प्रति व्यक्ति आय का आशय है, प्रति व्यक्ति आय का आशय है, तो सोलह नंबर का जो राइट आंसर होगा बी हो जाएगा, औसत आय। अगला प्रश्न सत्रह नंबर, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो सत्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। अगला प्रश्न, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश का मुद्रा क्या है? तो अपना लोग बोलते हैं पैसा, तो वो को क्या बोलता है? टाका। इसका राइट आंसर डी। अगला प्रश्न उन्नीस नंबर, राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या होता है? राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ होता है? उत्पादन के साधनों का आय। राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या होता है? उत्पादन साधनों का आय। अगला प्रश्न हमारे पास है, भारत में बीस नंबर, भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ था? तो बीस में जो है उपभोक्ता मतलब उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। अगले प्रश्न की ओर आइए। अगला प्रश्न हमारे पास इक्कीस नंबर, भूमि विकास बैंक द्वारा किस प्रकार का ऋण मतलब लोन जिसको बोलते हैं प्रदान किया जाता है? तो इक्कीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा दीर्घकालीन ऋण। अगले प्रश्न की ओर आइए। कह रहा है यहाँ पे बाईस नंबर, भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? तो बाईस नंबर देखिए भाई साहब, बाईस नंबर, बाईस नंबर का राइट आंसर सी हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था। अगला प्रश्न हमारे पास है तेईस नंबर, नागार्जुन सागर परियोजना संबंधित है। तो तेईस नंबर देखिए, सॉरी तेईस नंबर, तेईस नंबर का देखिए यहाँ पे नागार्जुन सागर परियोजना संबंधित है, तो तेईस नंबर का हो जाएगा कृष्णा से। चलिए अगले प्रश्न की ओर आइए। अगला प्रश्न हमारे पास है चौबीस नंबर। हम चारों ऑप्शन नहीं बोलेंगे क्योंकि अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न को आप लोग को करवाना है, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए अस्सी प्रश्नों का आंसर देखते चलिए। छब्बीस दिसंबर 2004 को विश्व का कौन सा भाग सुनामी से प्रभावित हुआ था? तो 24 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा 24 नंबर का डी, बंगाल की खाड़ी। अगला प्रश्न हमारे पास है, अगला प्रश्न देखा जाए, संचार, सामान्य संचार व्यवस्था के संबंधित होने का मुख्य कारण क्या है? तो 25 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए, केबल टू, केबल का टूट जाना, जो कि टेलीफोन वगैरह देखते होंगे बीएसएनएल वाला, और इस तरह के जो फ़ोन होते हैं वो जो उठाते हैं कान में सटाते हैं, वो मुंह में लगा होता है, तो वो जो होता है टेलीफोन जिसको बोलते हैं, वो जो है किस चीज़ से चलता है? केबल का, केबल से चलता है, जो कि ज़मीन के अंदर से आजकल जाता है, ठीक है। आइए, बाढ़ क्षति पहुंचाती है तो फसलों का, पशुओं का, भवनों का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी।
अगला प्रश्न है हमारे पास सत्ताईस नंबर, स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। स्वर्ण स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। सत्ताईस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी, सड़क मार्ग से। अगले प्रश्न की ओर आइए, बाढ़ के समय लोगों को कहाँ जाना चाहिए? तो गांव के बाहर जाना चाहिए या खेतों में जाना चाहिए या उच्च भूमि भूमि पे जाना चाहिए या कहीं नहीं जाना चाहिए, वहीं डूब के रहना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर आपको बता दूं, ऊंचे जगह पे जाना चाहिए जहाँ पर पानी आने का कोई चांस ना हो, मतलब राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न उनतीस नंबर, निम्न में से कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? तो क्षेत्रीय राजनीतिक दल है उनतीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, जनता दल यूनाइटेड जनता दल, जो कि नीतीश कुमार का है। चलिए अगला प्रश्न हमरे हमारे पास है तीस नंबर, पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? तो राज्य चुनाव आयोग करवाते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास है इकतीस नंबर, भारत के किस राज्य से पंचायती राज की शुरुआत हुआ है? अब देखिए भारत के किस राज्य से पंचायती राज शुरुआत हुआ है, तो इसका राज, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान से पंचायती राज शुरुआत हुआ था। बहुत अच्छा, ठीक है। बत्तीस नंबर, वर्ष 1975 में भारतीय राजनीति में किस किस लिए जाना जाता है? वर्ष 1975 भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? तो चलिए बत्तीस नंबर का राइट आंसर हो जाता है सी, देश में अतिरिक्त आपातकाल लागू लागू हुआ था। अगला प्रश्न हमारे पास है तारी विद्रोह, अभी चल रहा है दारू विद्रोह, अभी दारू का विरोध चल रहा है, दारू नहीं मिल रहा है अपने बिहार में। अब पहले चल रहा था तारी का विरोध, तो तारी विरोध आंदोलन किस प्रांत से शुरू हुआ था? ये हुआ था आंध्र प्रदेश से। और दारू विरोध कहाँ से हुआ है? तो आप लोग जान ही रहे होंगे, बिहार से हुआ है। चलिए कोई दिक्कत नहीं। अगला प्रश्न हमारे पास है चौंतीस नंबर, धर्म का समुदाय का मुख्य आधार कौन मानता है? तो चौंतीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए, सांप्रदायिक। अगले प्रश्न की ओर आइए, सत्ता में समझदारी सही है क्योंकि, पैंतीस नंबर, सत्ता में समझदारी है क्योंकि, क्योंकि विभिन्न समुदायों के बीच टकराव कम करती है। अगला प्रश्न हमारे पास है छत्तीस नंबर, और छत्तीस नंबर कह रहा है नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए छत्तीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी, लोकतंत्र का स्थापना करना।
अगला प्रश्न सैंतीस नंबर, सत्ताईस छत्तीस बोले थे ना जी, हाँ सैंतीस नंबर देखिए, सैंतीस नंबर है, भारत के इन राज्यों में इन राज्यों में कौन कोयले के सबसे बड़ा उत्पादक हैं? अब देखिए कोयला का उत्पादक कहाँ है सबसे ज़्यादा कोयला, सैंतीस नंबर में दिया हुआ कोयला। अब आपको बताते झारखंड में जो है सबसे ज़्यादा कोयला होता है। अगला आइए अड़तीस नंबर, सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य। देखिए सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य कौन सा है? तो बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, तो राजस्थान है, मरुस्थल भी है वहाँ पे। चलिए कुछ बिहार से देख लेते हैं, मज़ा नहीं आ रहा है। बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सा है? देखिए अब बिहार का शोक नदी किसको कहते हैं? तो आप लोग को बता दें बिहार का शोक नदी कोसी नदी को बोला जाता है। और बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना की मैं बात करूं तो ये भी जो है कोसी नदी घाटी परियोजना ही होगा। याद हो गया दो क्वेश्चन, शोक नदी, कोसी नदी, और उसी तरह बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना तो कोसी नदी घाटी परियोजना, याद हो गया होगा। सुंदरबन टाइगर रिजर्व कहाँ है? बहुत अच्छा, सुंदरबन टाइगर रिजर्व कहाँ है? जहाँ की सुंदरबन, वहाँ पे टाइगर जिसको बोलते हैं टाइगर, वहाँ पे ज़्यादा मिलता था, अब है नहीं, लेकिन सुंदरबन में टाइगर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस था। तो चालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। आइए चालीस प्रश्न और हम लोग को देखना है, इसलिए जल्दी जल्दी आगे चलते हैं। ये तो आप लोग को पता ही होगा, भारत में सबसे लंबा बांध, भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो इकतालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा हीराकुंड बांध। सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध या भाखड़ा बांध, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबसे ऊंचा बांध बांध यहाँ दोनों में से कोई एक है, भाखड़ा बांध या टिहरी बांध, कौन सा, आप हमें ये बात कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। अगला प्रश्न आइए बयालीस नंबर, कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? बयालीस नंबर में कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं? देखिए कोयला जो है प्राथमिक ऊर्जा है, पेट्रोलियम प्राकृतिक ऊर्जा है, ठीक है, और यहाँ प्राथमिक ऊर्जा है सॉरी, और ये जो है प्राकृतिक गैस प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है, लेकिन इसमें से नहीं की बात आ रही है तो विद्युत हो जाएगा। आइए तैतालीस नंबर, पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय कहाँ है? बहुत अच्छा है ये, ऐसा प्रश्न आवे तो सीधा हेडशॉट मारना है। कहाँ? हाजीपुर में। पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय हाजीपुर में है। चलिए ठीक है, अगले प्रश्न की ओर आइए। चावल है, अब चावल देखिए कौन सा फसल है? रबी फसल में आ जाएगा गेहूं, ठीक है भाई, रबी फसल में गेहूं आ जाएगा। चौवालीस नंबर का देख लीजिए, चौवालीस नंबर का खरीफ फसल में जब बात आवे तो चावल लगाना है, यदि गेहूं आवे तो रबी फसल मार दीजिएगा।
आइए यहाँ पे पैंतालीस नंबर पे, निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी है? मतलब निजी क्षेत्र की कंपनी है तो यही सेल, सेल जो है निजी क्षेत्र की कंपनी है। डाबर बजाज ऑटो लिमिटेड बहुत बड़ा दोसर कंपनी है। अच्छा चलिए चलिए चलिए, यहाँ पे उल्टे क्वेश्चन हो गया ना। निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? तो सेल जो है इंग्लिश नाम है, और बजाज, टिस्को, डाबर ये अपना ही है। उल्टा हो गया थोड़ा सा, चलिए कोई नहीं। अरे इतना को इतना क्वेश्चन बोलने में कभी कभी हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन खनिज कोडरमा से संबंधित है? कौन खनिज कोडरमा से संबंधित है? तो देखिए खनिज कोडरमा, तो छियालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा बॉक्साइट। अगला प्रश्न हमारे पास है ऑपरेशन फ्लड, ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम क्या है? तो सैंतालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा श्वेत क्रांति। लीची के उत्पादन के लिए बिहार के कौन दो जिले प्रसिद्ध हैं? तो आप लोग को याद होगा, गाना भी है मुजफ्फरपुर के लीची, तो आप लोग को इससे भी याद हो गया होगा। लीची के उत्पादन के लिए सबसे बिहार के दो जिला जो है फेमस है। हाजीपुर जो है केला के लिए फेमस है, ठीक है, लेकिन ये मुजफ्फरपुर का लीची नामी है, मुजफ्फरपुर और वैशाली। इसका राइट आंसर डी मारिए। आइए अगला प्रश्न, आय तथा उपभोग का अंतर है। ये सब बोरिंग क्वेश्चन है, ठीक है, इसी लोग को कहते हैं बोरिंग क्वेश्चन, मजा नहीं आता इसमें। इसका राइट आंसर हो जाएगा बचत कहलाता है। क्या बचत है? देखिए अगला प्रश्न पचास नंबर, पचास नंबर है, इनमें से कौन व्यापारिक बैंक की जमा का प्रकार नहीं है? तो पचास नंबर पे इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिवर्ष, अधि, अधिवर्ष, अधिविक वर्ष। क्या लिखा हुआ फिर से देखा जाए, अधिविक वर्ष, अधिविक वर्ष। चलिए इक्यावन नंबर, पूंजी बाजार में किस प्रकार की ऋणों का लेन देन होता है? लेन देन होता है। तो इक्यावन नंबर का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बी नंबर, दीर्घकाल। महाकाल की जय हो। बावन नंबर, किसने कहा ग्राहक हमारी, ग्राहक हमारी दुकान में आने वाला है सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है? चलिए इसको फिर से समझिए, किसने कहा ग्राहक हमारी दुकान में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है, वह हम पर निर्भर नहीं, हम उन पर निर्भर हैं। बहुत अच्छा बात, आजकल के दुकानदार बड़ा टेढ़ियाता है, तो उनको ये बात जरूर जरूर चिपकाइएगा। चलिए बावन नंबर का आंसर देख लेते हैं। ये कहे हैं महात्मा गांधी, महात्मा गांधी, बहुत अच्छा। चलिए तिरपन नंबर, तिरपन नंबर में है, इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? चलिए भाई तिरपन नंबर, तिरपन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, शिक्षा।
आइए चौवन नंबर देखते हैं। करा इनमें से ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन है? तो चौवन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ज्वारीय ऊर्जा। अगला प्रश्न हमारे पास है, गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? तो पचपन नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बीस लाख वर्ष पूर्व। अगला प्रश्न हमारे पास है छप्पन नंबर, छप्पन नंबर में है, निम्न में से खरीफ की फसल कौन सा है? तो फ्रेंड्स छप्पन नंबर, छप्पन नंबर इससे पहले भी बताए थे, खरीफ फसल चावल हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है, क्या बताए थे क्या जी, खरीफ फसल छप्पन नंबर ना, हाँ चावल। चलिए इनमें से कौन से, कौन रेशेदार फसल नहीं है? रेशेदार फसल संतावन नंबर में है रेशेदार फसल। गन्ना जो है रेशेदार फसल नहीं होते। कपास हो गया, जूट हो गया, सन हो गया, जो उससे कपड़े वगैरह बनता है। कंडाला विशेष का आर्थिक आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? कंडाला, कंडाला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो चलिए 58 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी, गुजरात। अगला प्रश्न आ जाइए, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, गुटनेवर का जन्म हुआ था, गुटनेवर का जन्म हुआ था, 59 नंबर है, इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी में। क्या हो जाएगा? जर्मनी में। अगला प्रश्न हमारे पास है 60 नंबर, इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत किसने किया था? इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा कैक्सन, कैक्सन, कैक, कैक्सटन लिखा हुआ, सॉरी कैक्सटन, नाम बड़ा अजीब अजीब रख लिया इंग्लैंड वाला। चलिए अगला प्रश्न इकसठ नंबर, करा 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जानी जाती है? 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जानी जाती है? तो इकसठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा फरवरी क्रांति। अगला प्रश्न हमारे पास है बासठ नंबर, लाल सेना का गठन किसने किया था? बासठ नंबर का लाल सेना का गठन किसने किया था? तो ये था टॉस्की, टॉस, टॉटस्की। चलिए टॉस्की, टॉट टॉस्की ऐसे कुछ नाम है, बड़ा अजीब सा नाम है, बोलने में नहीं आता है मुझे। ये नाम कुछ ऐसे होते हैं ना जो इंसान से नहीं बोलाता, उस तरह से ये नाम है जो मैं नहीं बोल पाता हूँ, ठीक है। चलिए ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुआ था? तिरसठ नंबर में, तिरसठ नंबर में, तिरसठ number all India Muslim League की स्थापना तिरसठ नंबर में। जल्दी से आप लोग को आंसर करना है, इसका राइट आंसर जो होगा तिरसठ नंबर का बी हो जाएगा, राइट आंसर बी, उन्नीस सौ छः ईस्वी में। अगला प्रश्न, तख्त श्री हरम, तख्त श्री, तख्त श्री हरमंदर जी साहिबा साहिब कहाँ स्थित है? चौसठ नंबर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पटना।
अगला प्रश्न, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? पैंसठ नंबर। चलिए पैंसठ नंबर आंसर करना है, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? जल्दी जल्दी आप कमेंट करिए। चलिए इसका राइट आंसर हम आपको बताते हैं, बी हो जाएगा अठारह सौ संतावन, अंठावन, संतावन में हुआ था, ठीक है। श्वेत क्रांति का संबंध अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र से। आइए अगला प्रश्न, जो कि इस बार बिहार पुलिस के ड्राइवर में पूछा गया था, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 22 मार्च। आइए सबसे बड़े पशु मेला आयोजन कहाँ किया जाता है? आयोजन किया जाता है, कहाँ किया जाता है? अड़सठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सोनपुर। तो ऐसे तो बोला जाए सोनपुर मेला जो लगता है पटना में ही लगता है। चलिए अगला प्रश्न हमारे पास है, सासाराम में किस ऐतिहासिक शासक का मकबरा है? तो भाई साहब शेर शाह सूरी का जो है बहुत बड़ा मकबरा है, इससे पहले हम वहीं गए थे एग्जाम देने, शेर शाह सूरी का मकबरा, ठीक है, सिक्सटी नाइन नंबर का। चलिए अगला प्रश्न हमारे पास है, फ्लाइंग शटल शटल मशीन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, जॉन के। आइए अगला प्रश्न हमारे पास है, देखिए यहाँ पे दुर्गापुर स्टील प्लांट किस राज्य में है? तो हम आपको बताए थे ना, ये पूछ देगा कहाँ से कहाँ पूछ दिया। देखिए ना भिलाई भी था ना उसमें, तो भिलाई ने इस बार पूछ दिया दुर्गा दुर्गापुर स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है, मतलब घुमा फिरा के वहीं पे आ जाता है, ठीक है। इकहत्तर नंबर का राइट आंसर पश्चिम बंगाल। आइए सेडान युद्ध कब हुआ था? सेडान युद्ध कब हुआ था? बहत्तर नंबर का राइट आंसर बी 1870 ईस्वी में। अगला प्रश्न है हमारे पास तिहत्तर नंबर, हीगोल ही गेल कौन था? सॉरी हीगेल कौन था? तिहत्तर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, दार्शनिक। अगला प्रश्न हमारे पास है चौहत्तर नंबर, मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता था? चौहत्तर नंबर, देखिए चौहत्तर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी, हनोई समझौता। देखिए मुंह दर्द करने लगा, आवाज रुक गया चौहत्तर को बोलते बोलते। आप लोग कंजूसी करते हैं वीडियो लाइक करने में, तो भाई वीडियो लाइक ज़रूर करना, ठीक है, चाहे दोस्तों को दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। हाँ आप लोग चाहते हैं ना इनका सब्जेक्टिव भी बना, तो बिल्कुल आपके लिए हम बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप वीडियो को बस लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि इसका सर सब्जेक्टिव बनाइए। फटाफट कल के बाद परसों कल ही आ जाएगा वीडियो इसका, ठीक है, जैसे कहिएगा वैसे। बंगाल विभाजन कब निरस्त किया गया? पहले से बना लिए हैं, ठीक है। बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन भाई साहब आप लोग को याद होगा 1905 में हुआ था।
ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुआ था? सोलह सौ ईस्वी में हुआ था, यह याद रखना है साथ में, क्योंकि पूछ देता है बार बार कभी कभी। किस भू भूकंपीय तरंग का गहनता सबसे कम होता है? देखिए भूकंप भी बहुत टाइप का होता है, ठीक है। चलिए छिहत्तर नंबर का आंसर करते हैं एस तरंग का। आइए कुछ अलग देखते हैं। कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागर में है? कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागर में? आप लोग को पता है धरती ये चार कोना में जो है, धरती एक कोना है, बाकी तीन भाग जो है ये वाला भाग और ये वाला भाग पानी से भरा हुआ है। तो इसे यहाँ पे पूछ रहा है कुल जल का कितना भाग प्रतिशत जो है महासागरों में है, तो सतहत्तर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, सतहत्तर नंबर का राइट आंसर 97 परसेंट। बिहार में, चलिए बिहार से क्वेश्चन है, बड़ा ध्यान देना है। बिहार की किस नदी पर नदी घाटी परियोजना है? आई हो दादा, 78 नंबर का है जो पुनपुन नदी में। चलिए अगला प्रश्न है, गेहूं फसल है। देखिए बोल दिए थे ना गेहूं फसल है, तो मारिए हेडशॉट, गेहूं फसल है। तो गेहूं फसल कौन सा फसल है? रबी फसल है। कौन सा फसल? रबी फसल। खरीफ फसल कौन सा है? चावल है, फिर से याद। अब अगला प्रश्न हमारे पास जो कि अंतिम प्रश्न है, आप लोग को पता ही चल गया होगा। अस्सी प्रश्न का आंसर हम बोल दिए लगातार और एक सेकंड भी रुके नहीं, और गला भी आप लोग को आवाज़ देख रहे हैं डाउन होते जा रहा है, ठीक है। तो भाई दबा के लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यदि आप लोग को और कहीं भी तकलीफ दिक्कत प्रॉब्लम होता तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हो, उसके लिए आपके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं, वीडियो मैं बना के दूंगा। बलवंत राय मेहता समिति का संबंध इनमें किससे है? केंद्र राज्य संबंध से, पंचायती राज व्यवस्था से, वित्तीय व्यवस्था से या संघीय व्यवस्था से? चलिए अस्सी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था से। तो भाई इतना कष्ट करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ लाइक करना है, एक सेकेंड का टाइम लगेगा, और वीडियो को दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे फैमिली मेम्बर बन सकते हो। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।